तो गाइज देखो सीन कुछ ऐसा है कि जो gta फ्रेंचाइजी है ना वो इंडिया में जितनी ज्यादा पॉपुलर है ना, I don't think कि वो बाहर इतनी ज्यादा पॉपुलर होगी। एंड मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार अगर आप किसी बच्चे को भी ऐसे पूछोगे ना कि भाई तू कौन सा गेम खेलेगा PC लेने के बाद, तो वो सीधा ही बोलेगा कि भाई मेरे को तो gta 5 खेलना है। अब भले ही PC के ऊपर हजारों गेम पड़े हो, लेकिन खेलना है तो gta 5 ही खेलना है। एंड ऐसा होना ऑब्वियस है क्योंकि यार जो gta के गेम्स होते हैं ना वो बहुत ही ज्यादा एडिक्टिव होते हैं। बट यार देखो बात ये नहीं है कि गेम कितने ज्यादा एडिक्टिव होते हैं या कितने ज्यादा पसंद किए जाते हैं, बात ये है कि अपने इंडिया के जो गेमर्स है ना वो gta 3 भी खेल चुके हैं, सैन एंड्रेस भी खेल चुके हैं, वाइस सिटी भी खेल चुके हैं एंड gta 5 भी खेल चुके हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे गेमर्स हैं जिन्होंने अभी तक gta 4 नहीं खेला। एंड उनमें से कुछ गेमर्स को जब मैंने पूछा ना कि भाई तुमने gta 4 क्यों नहीं खेला, तो मुझे सीधा सा जवाब मिलता है कि भाई जो gta 4 है ना वो बहुत ही ज्यादा डल एंड बहुत ही ज्यादा बोरिंग है। एंड ये बोलने के पीछे जो सबसे बड़ा रीजन था ना वो ये था कि जो gta 4 का एनवायरमेंट वगैरह ये है ना वो बहुत ही ज्यादा डार्क है। एंड यार ये जो चीज है ना वो बहुत ही ज्यादा सेंस भी बनाती है क्योंकि यार जो गेमर्स होते हैं ना उनको mostly bright and vibrant colour वाले गेम्स ही पसंद होते हैं, क्योंकि यार ऐसे जो गेम्स होते हैं ना वो दिमाग के अंदर चिल वाली फीलिंग लेके आते हैं। बट इसके ऑपोजिट जो डल कलर टोन वाले गेम्स होते हैं ना वो दिमाग के अंदर बोरियत लाते हैं, इसीलिए लोग ऐसे गेम्स को खेलना पसंद नहीं करते। एंड यही सीन होता है gta 4 के साथ भी। gta 5 खेल लेते हैं लोग, gta के पुराने गेम्स खेल लेते हैं लोग, लेकिन gta 4 को हमेशा इग्नोर कर देते हैं। खैर जो भी हो उन लोगों को तो अपन कुछ भी नहीं बोल सकते क्योंकि यार वो उनकी पर्सनल चॉइस है, उनको क्या खेलना है उनको क्या नहीं खेलना वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। बट अगर आप उन गेमर्स के अंदर से हो जिन्होंने कभी भी gta 4 नहीं खेला लेकिन gta 4 को खेलना चाहते हो, तो भाई ये वीडियो पूरी देखना क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जो gta 4 है ना वो 2024 के अंदर वर्थ इट है या नहीं। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस गेम की स्टोरी लाइन से। यार देखो अगर आपने gta 5 या पुराने gta games की स्टोरी लाइन को कंप्लीट किया है ना तो I am damn sure कि आपको gta 4 की जो स्टोरी लाइन है ना वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगेगी। इवन दो I know कि इस गेम का जो एनवायरमेंट है ना वो थोड़ा डार्क है, बट यार ऐसा होना ऑब्वियस है क्योंकि यार इस गेम की जो स्टोरी लाइन है ना वो न्यूयॉर्क के अंदर सेट है। एंड जो न्यूयॉर्क सिटी है ना गाइस उसको अगर आप रियल लाइफ में देखोगे ना तो उसके जो कलर्स है ना वो आपको gta 4 जैसे ही देखने को मिलेंगे। एंड जो रॉकस्टार गेम्स है ना वो पता है क्या करता है, वो हमेशा वही कलर टोन रखता है अपने गेम्स का जो कि रियल लाइफ में उस सिटी का होता है। फॉर एग्जाम्पल आपने वाइस सिटी के अंदर देखा होगा कि जो वाइस सिटी का कलर टोन था ना वो बहुत ही ज्यादा वाइब्रेंट एंड बहुत ही ज्यादा ब्राइट था। एंड ऐसा इसलिए क्योंकि यार जो रियल लाइफ में वाइस सिटी है ना जिसको अपन मियामी के नाम से भी जानते हैं उसका भी कलर टोन कुछ ऐसा ही है। यही सेम सीन हुआ gta 5 के साथ भी। gta 5 के अंदर जो लॉस सैंटोस है ना वो लॉस एंजलिस से इंस्पायर्ड सिटी है एंड इसका भी जो कलर टोन है ना वो ब्राइट एंड वाइब्रेंट है। लेकिन गाइस जो GTA 3 and GTA 4 है ना उन दोनों गेम्स के अंदर ही न्यूयॉर्क सिटी इंट्रोड्यूस की गई थी एंड इसीलिए दोनों गेम्स का ही जो कलर टोन है ना वो थोड़ा डल सा है। साथ ही में जो gta 4 की स्टोरी लाइन है ना वो भी थोड़ी डार्क सी है, इसीलिए इस गेम का कलर टोन कुछ ऐसा ही रखा गया ताकि गेम के अंदर थोड़ी सीरियस वाली फीलिंग देखने को मिले। एंड ऐसा हुआ भी। GTA 4 की जो स्टोरी लाइन है ना वो अपने को और gta गेम्स के कंपैरिजन में कुछ ज्यादा ही सीरियस लगती है। एंड इस चीज को मैं कंफर्म करता हूँ क्योंकि यार GTA 4 को ना मैंने तीन से चार बार खेल लिया है। एंड भाई जो मेरा एक्सपीरियंस है ना वो यही बोलता है कि GTA 4 की जो स्टोरी लाइन है ना वो और गेम्स के कंपेरिजन में ज्यादा सीरियस है। तो भाई देखो अगर आप gta फ्रेंचाइजी के अंदर कुछ सीरियस एक्सपीरियंस लेना चाहते हो ना तो भाई आपको GTA 4 जरूर से ट्राई करना चाहिए। नो मैटर ये 2024 है, 2025 है या उससे आगे के ईयर्स है, इस गेम की जो स्टोरी लाइन है ना वो हमेशा बढ़िया रहेगी। क्योंकि यार ये चीज अपन सब लोग जानते हैं कि जो ग्राफिक्स एंड जो गेम प्ले होता है ना वो आउटडेटेड हो सकते हैं, लेकिन स्टोरी लाइन कभी भी आउटडेटेड नहीं होती। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि गाइज आप इस गेम को स्टोरी लाइन के लिए तो जरूर से खेलना, साथ ही में इसके जो दो एक्सपेंशन है ना वो भी आप ट्राई करना, वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। स्पेशली जो बैलेड ऑफ गेट होने वाला जो एक्सपेंशन है ना गाइज वो जरूर से ट्राई करना, वो मेरा फेवरेट एक्सपेंशन है। इस एक्सपेंशन की वजह से आपको गेम के अंदर बहुत सारे ड्रेस्टिक चेंजेस देखने को मिलेंगे and I am damn sure कि आपको वो पसंद भी आएंगे। तो ये वाला एक्सपेंशन तो आप जरूर से ट्राई करना। बाकी अगर अपन बात करें GTA 4 के गेम प्ले की तो भाई जो GTA 4 का गेम प्ले है ना वो भी अभी तक आउटडेटेड नहीं हुआ। एंड ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यार जो GTA 4 के अंदर रैगडोल फिजिक्स इंट्रोड्यूस किए गए थे ना वो अपने टाइम से बहुत ही ज्यादा अहेड थे। तो I don't think कि आने वाले पांच या दस साल के अंदर भी ये गेम आपको आउटडेटेड लगेगा, स्पेशली अगर अपन बात करें मूवमेंट की या जो गेम प्ले है ना उसकी। बाकी ड्राइविंग एंड कार डैमेज के जो फिजिक्स है ना उनके बारे में तो आपने हजारों वीडियो भी देखी होगी कि कैसे ये गेम दो डिकेड पुराना होने वाला है, लेकिन फिर भी इसके जो कार डैमेज फिजिक्स है ना वो आज तक होल्ड करते हैं। एंड 2024 के अंदर भी कोई ऐसा गेम नहीं है जो इस गेम को टक्कर दे पाए कार डैमेज फिजिक्स के मामले में। बाकी इस गेम के अंदर जो ड्राइविंग है ना वो भी बहुत ही ज्यादा रियलिस्टिक है, तो आप GTA 4 से कंपेयर मत कर लेना क्योंकि GTA 4 के अंदर आर्केडी ड्राइविंग है जो कि आपको बहुत ही ज्यादा सिमिलर लगेगी Racing Games से। लेकिन गाइस GTA 4 के अंदर जो ड्राइविंग फिजिक्स है ना वो बहुत ही ज्यादा रियलिज्म को फॉलो करते हैं। That means कि इस गेम के अंदर ड्राइविंग करना आपके लिए थोड़ा बहुत डिफिकल्ट हो सकता है अगर आप GTA 5 खेल के आ रहे हो तो। बाकी आप थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लोगे ना तो I am damn sure कि आप भी इस गेम के जो कार फिजिक्स है ना उनको मास्टर कर लोगे। तो हाँ 2024 के अंदर भी इस गेम का जो गेम प्ले है ना गाइस वो बिल्कुल भी आउटडेटेड नहीं हुआ and I am damn sure कि इस गेम को भी आप GTA 5 जितना ही एंजॉय करोगे। बाकी अगर अपन बात करें इस गेम के ग्राफिक्स की तो ग्राफिक्स भी भाई इस गेम के ना अभी तक आउटडेटेड नहीं हुए। आपको इस गेम के अंदर ग्राफिक्स को देख के बहुत ही ज्यादा रियलिज्म वाली फीलिंग आएगी क्योंकि जो कलर बैलेंस किया गया है ना इस गेम के अंदर वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। बाकी अगर आप इस गेम को 4K या उससे ऊपर के रिजोल्यूशन पे खेलोगे ना तब जरूर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है इस गेम के टेक्सचर्स के अंदर। एंड ऐसा होना ऑब्वियस है क्योंकि गाइस ये गेम 2008 के अंदर आया था, आज से वन एंड हाफ डिकेड अगो। तो ग्राफिक्स के अंदर थोड़ा बहुत तो अंतर आएगा ही, लेकिन इतना ज्यादा नहीं आएगा कि ये गेम आपको अनप्लेएबल लगे। बाकी अगर आप टेक्सचर्स को इग्नोर कर दो ना तो ये गेम आज भी बहुत ही ज्यादा विजुअली स्टनिंग लगता है। इवन मैं भी इस गेम को 4K के ऊपर ही खेलता हूँ एंड मुझे टेक्सचर्स के अलावा और कोई ज्यादा प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिली। बाकी हाँ, इतना मैं जरूर बोल सकता हूँ कि इस गेम के अंदर परफॉर्मेंस से रिलेटेड थोड़े बहुत इश्यूज है, तो अगर आपके पास चार जीबी से ज्यादा रैम वाला PC है ना तो उसी के अंदर इस गेम को खेलना, क्योंकि वहीं पे आपको इस गेम का अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। तो एट द एंड मैं तो यही बोलूंगा कि अगर आप इस गेम को 2024 के अंदर खेलना चाहते हो ना तो भाई आप ब्लाइंडली इस गेम को खेल सकते हो। आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये गेम वन एंड हाफ डिकेड पुराना है। साथ ही में अगर आप इस गेम को खरीदने का प्लान बना रहे हो ना तो इस गेम को आप सेल के ऊपर ही खरीदना, क्योंकि ये जो गेम है ना गाइस वो सेल के अंदर 200 से 300 रुपए का ही हो जाता है, जो कि एक बहुत ही बढ़िया डील है। तो यस, GTA 4 अभी भी वर्थ इट है। तो आई होप कि यार ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।